मोकामा में उन्हीं के आशीर्वाद से अनंत सिंह जीतते थे। अभी वो आशीर्वाद हमको मिल गया है। वो बाहुबली हैं तो मेरा मोदी जी का आशीर्वाद मिला, हम अपने बजरंगबली हैं, दुर्गा जी हैं।
अच्छा।
आप वोट का अंतर देख लीजिएगा, कभी अनंत सिंह उतना वोट से नहीं जीता था। हमसे जब भी वो जीता है पंद्रह सौ से तीन हजार से। चंद्रदीप अंकित, ये अनंत सिंह का है। Central mall, Buddha inn, Buddha garden, बाढ़ में चले जाइए कारगिल मार्केट, कनाट पैलेस में चले जाइए प्रणब मुखर्जी जी के बगल में उसका मकान है, एक बहुत बड़ा फार्म हाउस है। ये सब मोकामा के जनता का लूट करके, मोकामा में आज तक बत्तीस साल से एक ही परिवार, कभी लालू जी के गोद में बैठ करके, कभी माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के गोद में बैठ करके लगातार जनता को मूर्ख बनाते रहे हैं।
महिलाओं के लिए सुरक्षा चाहिए, सुरक्षा जो भी दिक्कत जो भी प्रॉब्लम हो सबको दूर करेंगे। मोदी जी के यहाँ जाके मिलके सबको जो भी प्रॉब्लम है सब दूर करेंगे।
तो लोकसभा में तो मैंने उसको हरा दिया ललन बाबू के साथ मिल करके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। आखिर मोकामा में उम्मीदवार BJP से कौन उम्मीदवार हो गए, इसके लिए जितने भी जनता है वो जानने का प्रयास कर रहे थे और अब इंतजार की घड़ियां उनकी खत्म हो चुकी है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब हमारी बात हमेशा उम्मीदवारों को लेकर होती थी तो वो लोग कहते थे कि जो भी हो लेकिन BJP के कार्यकर्ता ही होंगे, ये ऐसा BJP के प्रवक्ता हमारे बोले थे। अब यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूँगी कि lalan singh जो कि जदयू में थे, कल उन्होंने इस्तीफा दिया और अब उनकी पत्नी सोनम देवी BJP की तरफ से मोकामा में कैंडिडेट हैं और हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। सोनम देवी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और ललन सिंह जी भी हमारे साथ हैं। आ, मैम, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो क्योंकि आपको BJP आपको वहाँ से कैंडिडेट खड़ा कर रही है।
धन्यवाद। BJP के सभी नेता को प्रणाम मैं करती हूँ।
आ, अब मुझे आपसे ये जानना था कि वहाँ से अनंत सिंह भी वहाँ से उनकी पत्नी जो है नीलम देवी वहाँ से खड़ी हो रही हैं और आप इधर से BJP की तरफ से आपको खड़ा किया जा रहा है, यानी कि आपके कंधे पर एक बहुत बड़ी लायबिलिटी दी गई है। BJP वहाँ पर पंचानवे के बाद इस बार अकेले वहाँ पर खड़े होने जा रही है, तो कुछ तो देखी होगी तभी आप लोगों के कंधे पर इतना बड़ी लायबिलिटी दी जा रही है।
देखिए, अनंत सिंह जीते थे BJP के थी से, अभी BJP पर्सनल हमको टिकट दिए हैं, तो BJP वैसा समझे हैं, दिए हैं तो मैदान में उतर गए हैं।
अच्छा, BJP मतलब अनंत सिंह आरजेडी के तरफ से और थे और आपको BJP की तरफ से दिया गया है, तो आप क्या कैसे वहाँ पे काम कीजिएगा,
से मिले हैं जी। वैसे जो भी प्रॉब्लम वहाँ पर है जाके बताएंगे और समझेंगे, सब दूर करेंगे, यही सब है।
दूर कीजिएगा? आ, पहले तक आप लोग जदयू से जुड़ी हुई थी और अब BJP के साथ आके वहाँ पे खड़ा होने जा रही हैं, क्या कहेंगे जदयू?
जदयू थे, वो भी थे, लेकिन अभी अकेले हो गए हैं तो
एक चीज़ और मेरा सवाल है कि अभी वहाँ पे अनंत सिंह का शुरू से वहाँ पे मतलब एक दबदबा रहा है, लोग कहते हैं कि अनंत सिंह जीतेंगे, अनंत सिंह जीतेंगे, ऐसा वहाँ पे आ, कहा जा रहा है। वहाँ पे कुछ काम हुआ है नहीं हुआ है, आखिर वहाँ पर एक टक्कर आप देने जा रही हैं नीलम देवी को, बहुत बड़ा टक्कर की बात है, वहाँ पे हॉट सीट कहा जा रहा है मोकामा में, टक्कर आप देने जा रही हैं नीलम देवी को।
मोकामा में उन्हीं के आशीर्वाद से अनंत सिंह जीतते थे, अभी वो आशीर्वाद हमको मिल गया है। वो बाहुबली हैं तो मेरा मोदी जी का आशीर्वाद मिला, हम अपने बजरंगबली हैं, दुर्गा जी हैं।
अच्छा, आप बजरंगबली हो गए यानी कि आपको अब बहु बाहुबली से सबसे ज़्यादा बाहु आपको मिल गया है,
जी, मिल गया है बजरंगबली जी।
बहुत बजरंगबली। आ, एक चीज़ और मुझे जानना है कि महिलाएं जो है कहीं भी कोई भी बाहुबली का क्यों ना राज हो, लेकिन महिलाएं थोड़ा सा सहमी रहती हैं, डरी हुई रहती हैं, कहीं की भी महिला हो। जैसे कि पहले भी यहाँ पे कहा जा रहा था कि आ, आ, महिला पूरे तरीके से बाहर नहीं निकलती थी चाहे कुछ भी, तो वहाँ पर आप महिलाओं के लिए क्या कीजिएगा?
महिलाओं के लिए सुरक्षा चाहिए, सुरक्षा जो भी दिक्कत जो भी प्रॉब्लम हो सबको दूर करेंगे।
हम्म।
मोदी जी के यहाँ जाके मिल के सबको जो भी प्रॉब्लम है सब दूर करेंगे।
हमारे साथ ललन सिंह जी भी हैं जुड़े हुए, हम उनसे भी बात करते हैं कि आखिर कैसे क्या आप तैयार कीजिएगा सोनम जी को।
सोनम जी देखिए, अभी अभी घोषणा हुआ है, पहले हम अपने आप माने चाह रहे थे कि हमको उम्मीदवारी मिले। ये घरेलू महिला है, घर में रहती हैं, आज तक मैंने कभी वैसा, अब समय आ गया है, अब धीरे धीरे ये सीख जाएंगी, सीख जाएंगी। और मोदी जी का भाजपा एक ऐसा दल है, उस दल में एक से एक लोग हैं और एक से एक जब ज्ञानियों का, अच्छे अच्छे लोगों का जब संगत प्राप्त होगा तो सीखने में समय क्या लगेगा।
ऐसा सुनने को आ रहा है कि नीलम देवी जब वहाँ पे जा रही हैं, बाहर निकल रही हैं, भीड़ जब हो रहा है, एकजुट हो रहा है, तो काफ़ी संख्या में भीड़ देखी जा रही है, भीड़ उमड़ रहा है, यानी कि जनता मतलब बहुत सारे लोग उनके साथ में हैं।
तभी ये निकलेगी तब तो, जब जब ये भी जाएंगी तब कैसा होगा वो आप देख लीजिएगा, पता कर लीजिएगा।
अच्छा, तब भीड़ और ज़्यादा रहेगा,
भीड़ और ज्यादा रहेगा। अब भीड़ तो महिला लोग हैं, महिला को देखने के लिए लोग ऐसे भी भीड़ लगाता है, महिला को देखने के लिए ऐसे भी लोग भीड़ लगाते हैं।
<laughs> ऐसे भी भीड़ लगाता है,
और किसका मान लीजिए होता है विजय किसका होगा ये तो समय बताएगा।
यानी कि आप खड़ा होते तो लोग भीड़ कम लगाते।
जी हम तो मोकामा का बेटा है, हमको लोग रो, रोज देखता है। ये बहू है, घर से कभी निकलती नहीं है, जब मैदान में आई है तो लोग ऐसे भी अरे फलना का पत्नी है, फलना का बेटी है, पहचानने के लिए, जानने के लिए लोग आते हैं।
अच्छा, इस बार बड़ी लाइबिलिटी दी गई है ललन जी।
जिस इस लाइबिलिटी पर हम मोकामा के लोगों के विश्वास पर खरा उतरने का प्रयास करेंगे और भारतीय जनता पार्टी के विश्वास पर खरा उतरने का प्रयास करेंगे, इसका मैं आपको भरोसा देता हूं।
जदयू वाले आपको दगाबाज भी कहेंगे,
जदयू वाले हम देखिए, हम सुन लीजिए, हम पहले थे लोक जनशक्ति पार्टी में।
कहेंगे कि पलट गए। अच्छा।
लोक जनशक्ति पार्टी को मात्र इसलिए छोड़ के मैं गया कि वहां मैंने ललन बाबू आए अनंत सिंह नीलम देवी के खिलाफ में, नीलम देवी के टक टक्कर देने के लिए, इसीलिए मैं जदयू में गया कि ललन बाबू के साथ मिल करके मैं उसका यहाँ से लोकसभा में तो मैंने उसको हरा दिया ललन बाबू के साथ मिल करके, लेकिन संजोग ऐसा रहा, पार्टी का क्या नीति रहा, क्या नियम रहा, हमको जदयू से टिकट नहीं मिला।
हाँ, अच्छा।
जदयू से टिकट नहीं मिला, लोग में मायूसी छा गया। हमारे जितने भी मैंने कार्यकर्ता थे, आप वोट का अंतर देख लीजिएगा, कभी अनंत सिंह उतना वोट से नहीं जीता था। हमसे जब भी वो जीता है पंद्रह सौ से तीन हजार से, और जब हमको टिकट नहीं दिया गया तो जनता में रोष आ गया कि ललन सिंह को यूज किया गया जदयू के द्वारा और इसको मैंने चुनाव में ला करके इसको खटाया गया, सब कुछ कराया गया और इसको टिकट नहीं दिया गया। और टिकट नहीं दिया गया, हमारे भी लोग सब अनंत सिंह को गुस्सा में दे दिए, जो जीत का अंतर बहुत ज्यादा हो गया।
अच्छा। ललन जी, आ, मेरा एक लास्ट सवाल है आपसे कि मोकामा में अति पिछड़ा जाति भी है जो कि पचासी हज़ार शायद वोट उनका है, उनका भी एक मांग है कि हमें अलग से एक उम्मीदवार दिया जाए, नहीं तो हम किसी को वोट नहीं देंगे, हमें हमारे हमें देखने वाले कोई नहीं, हमारे लिए कोई काम नहीं करते हैं, वो वोट आपको कटने वाला है।
देखिए, मोकामा में सभी जाति के हैं, अति पिछड़ा हैं, दलित हैं, महादलित हैं, सभी जाति के लोग हैं, और सभी जाति को लगता है कि हमारा अपना अपना नेतृत्व मिले, लेकिन वहां सवर्ण की ज्यादा संख्या है, सवर्ण की ज्यादा संख्या है, इसलिए उन लोगों को देर सवेर मान लीजिए किसी दोनों पर भरोसा करना होगा। जो भी मान लीजिए महागठबंधन का उम्मीदवार हो या एनडीए का उम्मीदवार हो, इन्हीं दोनों पर भरोसा करना है। ऐसे भांति भांति के लोग हैं, सबका अपना अपना डिमांड है, सब जितना जनता से मिलते होंगे सबका अपना अपना एक अलग अलग आकलन है, एक अलग अलग।
जैसे कि उन लोगों का कहना है कि कोई भी कैंडिडेट खड़ा होता है कोई भी जीतता हो, लेकिन अति पिछड़े वाले के लिए कोई नहीं करते, तो मतलब अगर आप वहां से जीतते हैं तो अति पिछड़े वाले के लिए क्या सोच है?
तो जी अति पिछड़े का मान लीजिए तो वही तो कह रहे हैं, मोकामा में आज तक बत्तीस साल से एक ही परिवार, कभी लालू जी के गोद में बैठ करके, कभी माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के गोद में बैठ करके लगातार जनता को मूर्ख बनाते रहे हैं। और दिन प्रतिदिन मोकामा की सारी फैक्ट्रियां बंद होते गई। Bharat Wagon, national textiles corporation, Bata, McDowell और उसके साथ छोटी छोटी बहुत सारी उपक्रम था, उससे मिलता जुलता उसका मन, और सब धीरे धीरे एक एक करके बंद हो गया। और आप पटना में देखिए, जहां आप बैठे हुए हैं, पीछे में चंद्रदीप अंकित, ये अनंत सिंह का है, सेंट्रल मॉल, Buddha inn, Buddha garden, बाहर में चले जाइए कारगिल मार्केट, कनाट पैलेस में चले जाइए, प्रणब मुखर्जी जी के बगल में उसका मकान है, एक बहुत बड़ा फार्म हाउस है। ये सब मोकामा के जनता का लूट करके, एक एक पैसा लूट करके उन्होंने अपना शीश महल खड़ा किया है।
मतलब वहाँ बंद करवा दिया, यहाँ सब खोल दिया।
जी, वहां बंद करके यहां खोला गया।
मैम, मोकामा की जनता को आप क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश दीजिएगा?
मोकामा को जनता को यही कहना चाह रहे हैं कि मैं जल्दी ही मोकामा पहुंच रहा हूं बाहुबलियों के चुंगल से छुड़ाने के लिए, उनको उखाड़ के फेंकने के लिए।
अच्छा, पूरे दमखल के साथ सोनम देवी वहां पर पहुंच रही हैं, मोकामा पहुंच रही हैं और उनका कहना है कि जो बाहुबली का शासन वहां पे इतने दिनों से चल रहा है, मैं बहुत ही जल्द वहां की जनता को उनके चंगुल से छुड़ाने के लिए पहुंच रही हूं। BJP ने बहुत बड़ी लायबिलिटी दी है सोनम देवी को। अब देखना यह होगा कि यह टक्कर जो नीलम देवी और सोनम देवी का होने वाला है वो कैसा होगा। चलिए फिलहाल के लिए देखते रहिए Live Bihar. धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।